Audio Jungle.
नगर परिषद में एक बार फिर से घोटाला सामने आया है। इस बार नगर परिषद के खाते से पचास लाख पैंतीस हजार रुपए गायब हो गए हैं। नगर परिषद में शहरी निकास निकाय को चिट्ठी लिखकर इसके बारे में अवगत कराया है। नगर परिषद ने बताया कि 11 केवी की लाइन हटाने के लिए सरकार द्वारा चार करोड़ तिरानवे लाख तेईस हजार भेजे थे। चार करोड़ बयालीस लाख अट्ठासी हजार नगर परिषद के खातों में मिल पाया है। पचास लाख से ज्यादा की राशि यह कहा गई। नगर परिषद के अधिकारियों को इस बात का पता नहीं है। इंडियन नेशनल लोकदल के नेता कपूर सिंह राठी ने कार्रवाई की मांग की है। कपूर सिंह राठी का कहना है कि वर्ष 2016 में बहादुरगढ़ शहर के लाइन पार्क क्षेत्र के कॉलोनियों के ऊपर से गुजर रही हाइड्रेशन तारों को हटाने के लिए ग्रांड नगर परिषद को मिली थी। नगर परिषद और बिजली विभाग के बीच इस संबंध में कई बार पत्र व्यवहार भी हुआ है। नगर परिषद की तरफ से बिजली विभाग को हाइड्रेशन तार हटाने के लिए यह पैसा नहीं दिया गया। जानबूझकर नगर परिषद के अधिकारी इस मामले में देरी करते हैं। अट्ठाईस अप्रैल 2022 को बहादुरगढ़ नगर परिषद की ओर से शहरी व निकाय को पत्र लिखकर पैसे गायब होने की सूचना दी गई थी, लेकिन अब तक नहीं तो सरकार बता पाए है कि पैसे कहाँ गायब हुए, ना ही अधिकारी ढूंढ पाए कि इतनी बड़ी रकम कहां गई। कपूर सिंह राठी का कहना है पैसे का गबन करने वाले आदमियों की पहचान होनी चाहिए और एफआईआर दर्ज करके दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर ने बहादुरगढ़ लाइन पार के हाईटेंशन तार हटवाने के लिए यह राशि भिजवाई थी। बहादुरगढ़ के शंकर गार्डन, विकास नगर, जोहरी नगर, पटेल पार्क व फ्रेंड्स कॉलोनी में रहने वाले लोगों के घरों के ऊपर से हाईटेंशन तार गुजर रही थी, उसकी वजह से लोग परेशान हैं। बहादुरगढ़ नगर परिषद के खाते से प्रधानमंत्री आवास योजना के अट्ठासी लाख की रकम भी गायब हो चुकी है, जो अब तक नहीं मिल पाए हैं और अब हाईटेंशन तार हटाने के लिए भेजे गए रुपयों का पता भी नगर परिषद के अधिकारी लगा पाए हैं। बहादुरगढ़ से जगदीश जांगड़ा की रिपोर्ट।
के जितने भी हाई टेंशन तार थे उनको हटाने के लिए एक सीएम अनाउंसमेंट हुई थी, सीएम अनाउंसमेंट सत्तानवे सत्रह नंबर, और उसके दौरान उसके तहत चार करोड़ तिरानवे लाख तेईस हजार रुपए हरियाणा सरकार ने जारी कर दिए और चार तिरानवे तेईस, चार करोड़ तिरानवे लाख तेईस हजार रुपए नगर परिषद के खाते में आ गए। अब मैंने आपको एक लेटर भी दिया है, लेटर में नगर परिषद ने खुद माना है कि चार करोड़ तिरानवे लाख तेईस हजार रुपए हरियाणा सरकार ने हाई टेंशन तार हटाने के लिए जारी कर रखे हैं और उसमें से पचास लाख पैंतीस हजार रुपए टोटल में से, और बाकी पैसा तो उनको मिल गया, और पचास लाख पैंतीस हजार रुपए उनको अपने अकाउंट में मिल ही नहीं रहा, वो पैसा कहाँ गया? मैं ये पूछना चाह रहा हूं, चाहे तो वो हरियाणा सरकार बताए कि वो पचास लाख पैंतीस हजार रुपए कहाँ गया, या फिर नगर परिषद ये बताए कि नगर परिषद के अगर अकाउंट में पैसा आया और पचास लाख पैंतीस हजार रुपए अगर गायब हुआ तो वो पैसा गया तो गया कहाँ? कहीं ऐसा तो नहीं प्रधानमंत्री आवास योजना का अभी बहादुरगढ़ भूला नहीं है, अट्ठासी लाख अड़सठ हजार रुपए पहले ही गायब करे बैठे हैं ये।